हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Adhiraj Classes के यूट्यूब चैनल पर। और गाइज आज मेरा थोड़ा सा गला खराब है क्योंकि बारिश में भीगने के कारण हल्का सा वायरल फीवर हो रखा है। तो आज की वीडियो को आप थोड़ा सा वॉल्यूम अप करके देखना क्योंकि मेरी आज वॉइस थोड़ा सा लो रह सकती है। टॉपिक की अगर हम बात करते हैं तो maths की सीरीज में गाइज अभी आपका work and time टॉपिक चल रहा है। इससे पहले अभी तक हम 20 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं और इसमें 10 क्वेश्चन आज के और ऐड कर लीजिए, टोटल 30 क्वेश्चन हो जाएंगे। देखिए ये 30 क्वेश्चन काफ़ी अलग-अलग वैरायटीज़ के क्वेश्चन हैं, अलग-अलग टाइप्स के क्वेश्चन हैं। अगर work and time में से क्वेश्चन बनेंगे तो इन्हीं में से बनेंगे। तो जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं आप प्लीज़ उनको ध्यान से देख लीजिए और उस तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी जरूर कीजिए, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक ही समय में ए बी से 20% कम काम करता है। यदि ए किसी कार्य को सात सही एक बटा दो घंटे में समाप्त करे तो बी इसे कितने घंटे में समाप्त करेगा, ये आपको बताना है। देखिए इस क्वेश्चन से पहले मैं आपके लिए एक छोटा सा बेसिक आपके लिए एक्सप्लेन कर देता हूं। देखिए ए और बी मान लीजिए दो व्यक्ति हैं और ए और बी की जो एफिशिएंसी है यानी कि जो कार्य क्षमता है उनकी, ठीक है, वो दो रेशो तीन है। मैं एक एग्जाम्पल के रूप में इसे ले रहा हूं। मान लो ए एक दिन में दो काम करता है और बी एक दिन में तीन काम करता है, तो जो इनके दिन होंगे, मान लीजिए कितने दिन में काम खत्म करेंगे, उसका जो रेशो होगा वो हमेशा इसका रिवर्स होता है। यानी कि ये टू रेशो थ्री है तो ये थ्री रेशो टू होगा। दोबारा समझ लीजिए, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इस work and time का। अगर इनकी कार्य क्षमता का अनुपात दो अनुपात तीन है तो इनके द्वारा जो दिन लिए जाएंगे उनका रेशो क्या होगा, वो इसका उल्टा होगा, वो होगा तीन रेशो दो, ठीक है। इस चीज को आप हमेशा ध्यान रखना कि इनके बीच में हमेशा अपोजिट रिलेशन होता है, ठीक है। अब हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं, देखिए दोबारा से, एक ही समय में ए बी से 20% कम काम करता है। क्या कहना चाह रहे हैं, ए कम काम करता है किससे, बी से। यानी कि मान लो अगर बी 100 काम करता है तो ए कितना करता है, 20 कम करता है, यानी वो 80 काम करता है। तो ये किसकी बात कर रहे हैं हम, उनके काम की, यानी कि उनकी एफिशिएंसी की हम बात कर रहे हैं। ई फोर एफिशिएंसी यानी कार्यकुशलता, ठीक है, कार्य क्षमता भी आप कह सकते हैं। अब इनका आप रेशो निकाल लो, रेशो कितना आएगा, ये दोनों 20 से कैंसिल हो जाएंगे, 20 चौक 80 और 20 पंजे 100। यानी कहने का मतलब ये है ए एक दिन में 4 काम करता है और बी एक दिन में कितना काम करता है, 5 काम करता है, ठीक है। तो इनके द्वारा जो टाइम लिया जाएगा, जो ये टाइम लेंगे इस काम को कंप्लीट करने में, वो इसका रिवर्स होगा। यानी कि ए किसी काम को 5 दिन में कंप्लीट कर देगा और बी उसी काम को 4 दिन में कंप्लीट कर देगा। क्यों? क्योंकि बी ज़्यादा काम करता है एक दिन में तो उसको टाइम कम लगेगा, ए कम काम करता है तो उसको टाइम ज़्यादा लगेगा। तो I think अब आप इनके अपोजिट रिलेशन को समझ गए होंगे, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं, क्या कह रहे हैं, यदि ए किसी कार्य को सात सही एक बटे दो घंटे में समाप्त करे तो बी इसे कितने घंटे में समाप्त करेगा। तो देखो इसको पहले हम प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज कर लेते हैं, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह। पंद्रह बटे दो घंटे में ए किसी कार्य को समाप्त करता है तो बी इसे कितने घंटे में समाप्त करेगा? तो देखिए टाइम का हमें यहाँ पे रेशो दिया है, क्या है? पाँच रेशो चार, ये ए और बी के बीच में। तो मैं मान लेता हूँ ए किसी काम को फाइव एक्स टाइम में खत्म करेगा और बी उसी काम को फोर एक्स टाइम में खत्म करेगा, ठीक है। लेकिन आप ध्यान दीजिए, हमें ए का तो दिया है, ए का हमें दिया है पंद्रह बटे दो घंटे, तो पहले हम एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं। फाइव एक्स हमें दिया है पंद्रह बटे दो घंटे, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई? पाँच एकम पाँच, पाँच दिया पंद्रह, एक्स की वैल्यू आ गई तीन बटे दो। हमें बी का निकालना है, ठीक है, ये ए है और ये बी है। बी का हमें दिया है फोर एक्स, तो फोर एक्स की वैल्यू निकाल लो, वही बी का टाइम होगा, ठीक है। तो फोर एक्स, एक्स की वैल्यू क्या होगी? चार गुणा में तीन बटे दो, दो एकम दो, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, यानी कि फोर एक्स की वैल्यू ये किसकी है? बी की वैल्यू आ गई, यानी कि वो उस काम को कंप्लीट करने में छः घंटे लगाएगा, ठीक है। वो ए से कम टाइम लेगा, क्यों? क्योंकि वो ज्यादा काम करता है, ठीक है। तो ये सिंपल सिंपल से कॉन्सेप्ट हैं। इसी तरह के क्वेश्चंस की आज हम प्रैक्टिस करने वाले हैं और साथ के साथ हम सैलरी वाले क्वेश्चन भी करेंगे कि जब हम सैलरी को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो उसको किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ये सारी चीज़ भी हम सीखेंगे, ठीक है। चलिए सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछते हैं, कमल किसी कार्य को पंद्रह दिन में समाप्त कर सकता है। क्या कह रहे हैं? कमल है वो किसी कार्य को पंद्रह दिन में समाप्त कर सकता है। विमल कमल से पचास प्रतिशत अधिक दक्ष है। तो एक विमल है और एक कमल है। विमल जो है कमल से पचास प्रतिशत अधिक दक्ष है, यानी कि उनकी कार्य कुशलता का रेशो दिया है कि अगर मान लो ये सौ काम करता है तो विमल ज्यादा दक्ष है तो वो कितना काम कर देगा? वो पचास ज्यादा कर देगा, यानी डेढ़ सौ काम कर देगा, वो एक सौ पचास काम कर देगा। ये इनकी एफिशिएंसी का रेशो है। तो बना लो यहां से रेशो, पचास से कैंसिल हो जाएंगे, पचास दूनी सौ होता है और पचास तिया वन फिफ्टी होता है, तो ये आ गया आपका तीन रेशो में दो, इनकी एफिशिएंसी का रेशो आ गया, ठीक है। यहां से टाइम का रेशो निकालेंगे तो यह आएगा आपका टू रेशो थ्री, यानी विमल किसी काम को दो दिन में खत्म कर देगा और कमल उसी काम को करने में एक दिन फालतू लगाएगा, यानी तीन दिन, ठीक है। अब आगे क्या कह रहे हैं, कमल किसी कार्य को पंद्रह दिन में समाप्त कर सकता है। ये पहली लाइन में आपको बताया है और आपसे पूछा है इसी कार्य को समाप्त करने में विमल कितना टाइम लेगा। तो हम मान लेते हैं कि जो टाइम होगा एग्जैक्टली टाइम, ये रेशो है, हम मान लेते हैं विमल को टू एक्स टाइम लगेगा और कमल को थ्री एक्स टाइम लगेगा। हमें कमल का टाइम दिया है, कमल का ये थ्री एक्स जो है ये हमें दिया है, ये कितना है पंद्रह दिन, तो थ्री एक्स बराबर है पंद्रह दिन के, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई, पांच आ गई। अब यहां से निकाल लो, एक्स की वैल्यू को रख दो यहां पे पांच, ये आया आपका कितना दस, यानी विमल कितना टाइम लगाएगा उस काम को कंप्लीट करने में, वो सिर्फ और सिर्फ दस दिन लगाएगा, तो ऑप्शन ए सही होगा।
समझ रहे हैं आप मेरी बात को? सेम आपका फर्स्ट वाला ही क्वेश्चन था, बस यहाँ पे विमल और कमल आ गए, ठीक है। तो आई थिंक पहले क्वेश्चन और दूसरे क्वेश्चन में आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि एफिशिएंसी और टाइम वाले क्वेश्चन को हमें कैसे निकालना है, कैसे सॉल्व करना है। एक का आपको दिया जाएगा, दूसरे का आपको निकालना है, ठीक है। चलिए चलते हैं अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, आठ आदमी किसी गड्ढे को 20 दिन में खोद सकते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक पेपर जब टफ आता है ना तो इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं। यदि एक आदमी एक लड़के से डेढ़ गुना कार्य निपुण हो, यानी एक आदमी एक लड़के से डेढ़ गुना कार्य में निपुण है, तो चार आदमी और नौ लड़के ऐसा गड्ढा खोदने में कितने दिन लगाएंगे? आपको क्वेश्चन पढ़ के लग रहा होगा कि कैसे करना है इस क्वेश्चन को। तो देखिए, सबसे पहले हम इनकी एफिशिएंसी निकालते हैं। आपको ये तो बताया है कि आठ आदमी किसी गड्ढे को 20 दिन में खोद सकते हैं, ठीक है। दूसरी बात आपसे कही गई है, यदि एक आदमी, यहाँ पे एक मैन और एक बॉय, आदमी एक लड़के से डेढ़ गुना कार्य में निपुण है। देखिए डेढ़ गुने का मतलब क्या होता है, वन एंड हाफ टाइम्स। मान लीजिए अगर वो एक काम करता है बॉय, तो मैन कितना करता है, वो 1.5 करता है। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं कि बॉय अगर 100 काम करता है तो मैन कितना काम करता है, वो 150 काम करता है। अब यहां से इसका रेशो बना लीजिए, 50 से कैंसिल हो जाएंगे तो ये 3 पे कैंसिल हो गया और 50 दूनी 100 ये 2 पे कैंसिल हो गया। ये इनकी एफिशिएंसी का रेशियो है। तो यहां से टाइम का रेशियो निकाल लो, तो ये हो गया आपका टू रेशो थ्री, यानी मैन उसी काम को 2 दिन में कंप्लीट कर देगा, बॉय को ज़्यादा टाइम लगेगा, उसको 3 दिन लगेंगे, यानी लड़के को ज़्यादा दिन लगेंगे, ठीक है। अब देखो यहां पर आपको बोला है 4 आदमी तथा 9 लड़के ऐसा गड्ढा खोदने में कितने दिन लगेंगे। देखो मैंने आपको एक एमडीएच वाली ट्रिक बताई थी, ठीक है। 8 आदमी किसी गड्ढे को 20 दिन में खोद सकते हैं। मान लो मैं आपसे कहूं कि 50 आदमी इस गड्ढे को कितने दिन में खोदेंगे, ठीक है, सिर्फ आदमी की अगर मैं बात करता हूं, लेकिन वहां पे सिर्फ आदमी होना चाहिए, लड़के नहीं होना चाहिए। तो मैं देखो यहां से ना एक काम करता हूं, ये लड़कों को भी ना मैं आदमी में बदल लेता हूं, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कैसे करेंगे, इनकी एफिशिएंसी मेरे को दी है। मैं यहां से कह रहा हूं टाइम के अकॉर्डिंग कि 3 लड़के यानी 3 दिन में जो बॉय काम कर रहे हैं, मैन जो है 2 दिन में ही उस काम को कर दे रहे हैं। तो मैं कह सकता हूं मैं दोनों तरफ 3 से मल्टीप्लाई कर देता हूं, यहां भी 3 से और यहां भी 3 से, तो 3 तिया 9 किसके बराबर होगा, 3 दूनी 6।
यानी कि नौ बॉय बराबर हैं सिक्स मैन के। दोबारा समझिए, पहले तीन बॉय बराबर थे टू मैन्स के, ठीक है? मैंने दोनों तरफ तीन से मल्टीप्लाई कर दी तो तीन तिया नौ, नौ बॉयज, नौ लड़के बराबर किसके होंगे? छह आदमियों के बराबर होंगे। तो ये नौ लड़के बराबर हो गए छह आदमी के, चार पहले से हैं तो टोटल कितने हो गए? दस, ठीक है। हमें कितने क्या निकालना है? हमें निकालना है कितने दिन लगेंगे उनको, ठीक है। आठ आदमी किसी खड्डे को बीस दिन में खोदते हैं, दस आदमी उसे कितने दिन में खोदेंगे? तो बस निकाल लो यहां से दिन, दस एकम दस, दस दूनी बीस, आठ दूनी सोलह, तो डेज कितने आ गए आपके? सोलह दिन लगेंगे उन्हें। चार आदमी और नौ लड़कों को ऐसा गड्ढा खोदने में कितने दिन लगेंगे? सोलह दिन लगेंगे। हमें यहां पे क्या करना है, सिर्फ लड़कों को आदमी में बदल लेना है, हमारा आंसर बहुत सिंपल तरीके से निकल जाएगा, ठीक है। ये चीज बहुत जरूरी है, इसे आप दोबारा देख लें और नोट भी जरूर कर लें इस क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब हम फोर्थ क्वेश्चन पे। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, ए की कार्य क्षमता बी से तीन गुनी है। गाइज ये भी एक बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक स्टूडेंट ने मेरे से पूछा भी था। दोबारा पढ़ते हैं, ए की कार्य क्षमता बी से तीन गुनी है, तो लिखते चलते हैं हम जो भी हमें दिया है। ए की कार्य क्षमता बी से तीन गुनी है, यानी अगर बी की एक है तो ए की कितनी है? तीन गुनी है, तो ए की कार्य क्षमता हो गई तीन, यह है इनकी एफिशिएंसी का रेशो, ठीक है। अतः किसी निश्चित कार्य को यह बी से साठ दिन पहले समाप्त कर देता है। कौन? ए जो है बी से साठ दिन पहले समाप्त कर देता है, ठीक है। तो देखो यहां से टाइम का रेशो निकाल लो, ये आ गया आपका वन इस टू थ्री, ठीक है, इसका रिवर्स हो गया। दोनों मिलकर इस कार्य को समाप्त करने में कितना समय लेंगे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बस एक सिंपल सी लाइन ऐड कर दिए तो थोड़ा सा क्वेश्चन हमारा बढ़ जाता है। तो पहले हमें ये निकालना होगा ये सेपरेटली एक एक करके कितना टाइम लेंगे। तो मैं मान लेता हूं ए जो है वन एक्स टाइम लेगा और बी जो है वो थ्री एक्स टाइम लेगा, ठीक है। अब आपको बोला है ए बी से कम टाइम लेता है, ठीक है, तो three x minus two x, अगर हम इनके टाइम की बात करते हैं, अगर मैं बी के टाइम में से ए के टाइम को घटा दूं, थ्री एक्स माइनस एक्स, ये किसके बराबर है? ये साठ के बराबर होगा, क्योंकि बी जितना टाइम ले रहा है और ए जितना टाइम ले रहा है, दोनों को अगर माइनस करते हैं तो साठ आता है, ये हमें दिया है, ठीक है। तो यहां से आप एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए, two x is equal to sixty, x is equal to thirty. अब इसको अगर हम यहां पे रखते हैं तो टाइम को मैं यहां पे लिख रहा हूं, ए किसी काम को तीस दिन में करता है तो ये कितने दिन में कर रहा है? ये नब्बे दिन में कर रहा है बी, ठीक है, यानी ए तीस दिन में करता है, बी नब्बे दिन में करता है। अब आपसे पूछा है दोनों मिलकर इस कार्य को समाप्त करने में कितना समय लेंगे। अब ये आपका बिल्कुल पहले वाला क्वेश्चन हो गया जो मैंने आपको कराया था, ठीक है। देखो कैसे इसको सॉल्व करेंगे। ए किसी काम को तीस दिन में करता है, बी उसी काम को नब्बे दिन में करता है, ठीक है। तो हम पहले टोटल वर्क निकाल लेते हैं। टोटल वर्क आया नब्बे, हमने इन दोनों का एलसीएम ले लिया। अब इनकी एफिशिएंसी की अगर हम बात करते हैं, नब्बे को तीस से डिवाइड करेंगे तीन, नब्बे को नब्बे से डिवाइड करेंगे एक, यानी ए एक दिन में तीन काम करता है और बी एक दिन में एक काम करता है। तो टोटल काम कितना हो गया? तीन और एक चार। ये दोनों मिलकर एक दिन में चार काम करते हैं। टोटल नब्बे काम करना है, एक दिन में चार करते हैं तो दिन कितने लगेंगे? नब्बे बटे में चार, ये कितना आएगा आपका? पैंतालीस बटे दो यानी साढ़े बाईस दिन, ठीक है? बाईस सही एक बटा दो दिन लगेंगे अगर ये दोनों मिलकर काम करते हैं, ठीक है? तो गाइज ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है? आप इसे दोबारा देखना और खुद सॉल्व करके देखना इस क्वेश्चन को, ठीक है? चलो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फिफ्थ क्वेश्चन पे। अब हम फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, किसी कार्य को समाप्त करने में ए बी से 50% अधिक समय लेता है। क्या कह रहे हैं? किसी कार्य को समाप्त करने में, यहां पर हमें टाइम का रेशो दिया है, ठीक है, टाइम बोला है, अधिक समय लेता है, तो समय मतलब टाइम, यानी कि ए अधिक समय लेता है, यानी कि अगर बी 100 दिन में उस काम को कर रहा है तो ए कितने दिन में करेगा? वो 150 दिन में करेगा। दोबारा इस लाइन को पढ़ लीजिए, किसी कार्य को समाप्त करने में ए बी से 50% अधिक समय लेता है, तो बिल्कुल सही लिखा है मैंने। यहां से इनका रेशो बना लो, ठीक है, यह आया आपका टू रेशो थ्री, यानी कि ए किसी काम को अगर तीन दिन में खत्म करता है तो बी उसे दो दिन में करता है, ये इनका रेशो है, ठीक है, एग्जैक्ट टाइम नहीं है ये, इनका रेशो की बात कर रहे हैं हम। आगे पढ़ते हैं, यदि दोनों मिलकर इस कार्य को 18 दिन में समाप्त करते हैं, अगर ये दोनों मिलकर काम करते हैं तो इस काम को ये 18 दिन में फिनिश कर देते हैं, तो बी अकेला इस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेगा? तो देखिए मैंने आपको इस तरह का क्वेश्चन पिछली वीडियो में कराया था, हम इनकी एफिशिएंसी निकालते हैं, तो ये आई आपकी टू रेशो थ्री, यानी ए एक दिन में दो काम करता है और बी एक दिन में तीन काम करता है, तो ये दोनों मिलकर एक दिन में कितना काम करते हैं? ये दोनों मिलकर एक दिन में पांच काम करते हैं, ठीक है। अब देखिए ये एक दिन में पांच काम करते हैं और 18 दिन तक इन्होंने साथ मिलकर काम किया है, तो टोटल काम इन्होंने कितना किया? 18 पंजे नब्बे, टोटल 90 काम इन्होंने मिलकर 18 दिन में किया है, ठीक है। तो टोटल वर्क आ गया आपका 90, ठीक है। हम रिवर्स चल रहे हैं, जो आपको वेरी फर्स्ट क्वेश्चन कराया था हमने आपको work and time का, अब उसका रिवर्स चल रहे हैं, और इस तरह का क्वेश्चन मैंने आपको पिछली वीडियो में भी लिया था। टोटल 90 काम करना है और बी अकेला इस काम को करता है, तो बी एक दिन में कुल तीन काम करता है, ठीक है। एफिशिएंसी यहां पे दी है, तो कितने दिन लगेंगे उसको? नब्बे बटे तीन, यानी उसको तीस दिन लगने वाले हैं, तो ऑप्शन बी यहां पे सही हो जाएगा, ठीक है। कई ये छोटी छोटी सी चीजें हैं जिनसे आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है, ठीक है। ये जो क्वेश्चन है ना, जो फिफ्थ क्वेश्चन है, बाकी के चार क्वेश्चन से हल्का सा अलग हो जाता है। अलग इसलिए है क्योंकि इसमें आपको रिवर्स चलना होता है, इसमें आपको टोटल वर्क निकालना है, फिर जिसकी भी आपसे एफिशिएंसी पूछी है, जिससे भी आपका टाइम पूछा है वो निकाल दीजिए।
अगर आपसे ए का पूछता तो ए एक दिन में कितना काम करता है? दो काम करता है। टोटल नब्बे काम करने हैं, एक दिन में वो दो काम करता है तो उसको कितना लगता? उसको पैंतालीस दिन लगते, ठीक है। तो थोड़ा सा कनेक्ट कीजिए, आप सारे क्वेश्चन कर पाएंगे, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सिक्स्थ क्वेश्चन पे। सिक्स्थ क्वेश्चन में आपको एक बहुत ही जरूरी चीज बता दूं, जो आपकी सैलरी को डिवाइड करने वाले क्वेश्चन होते हैं, मजदूरी को बांटने वाले क्वेश्चन होते हैं, उसमें हमेशा एक चीज का ध्यान रखना, हमेशा जो भी मजदूरी बटेगी वो एफिशिएंसी यानी कि कार्य कुशलता यानी कार्य क्षमता के रेशो में बटेगी, ठीक है। अब देखो कैसे करना है इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन को पढ़ के समझते हैं। ए अकेला किसी कार्य को दस दिन में कर सकता है। ए अकेला किसी काम को कितने दिन में कर सकता है? दस दिन में कर सकता है। टाइम की हम बात कर रहे हैं। जबकि बी अकेला इस कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है। बी कितने दिन में कर सकता है? पंद्रह दिन में कर सकता है। यदि वे दोनों मिलकर कार्य को समाप्त करते हैं, दोनों मिलकर इस कार्य को समाप्त करते हैं तथा इसकी कुल मजदूरी तीन हजार रुपये हो, तो इसमें ए का भाग कितना है? तो टाइम हमें दिया है तो टाइम का रेशो बना लो आप, ठीक है। यह आया आपका पांच से कैंसिल हो जाएगा, टू रेशो में थ्री, ठीक है। यानी कि अगर ए को किसी काम को करने में दो दिन लगते हैं तो बी को कितने दिन लगेंगे? तीन दिन। अब यहां से इनकी एफिशिएंसी निकालेंगे। एफिशिएंसी क्यों निकालनी है? क्योंकि जो भी मजदूरी होगी इसी रेशो में बटेगी, ठीक है। तो एफिशिएंसी क्या होगी? थ्री रेशो टू, इसका रिवर्स हो गया। अब ये कह रहे हैं दोनों ने मिलकर काम किया है और इसकी जो कुल मजदूरी मिली उन्हें तीन हजार रुपये मिली, तो कुछ भी मिला हो हम उनकी एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग इसको बांट देंगे, ठीक है। तीन और दो पाँच, तीन हजार को आप डिवाइड कर लीजिए पाँच से, क्यों? Efficiency three x and two x, इसके अकॉर्डिंगली इनकी मजदूरी बटेगी थ्री एक्स टू एक्स के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो पाँच छः तीस, छः सौ रुपये आया, ठीक है। तो ए को कितने मिलेंगे? छः तिया अट्ठारह सौ रुपये, और बी को कितने मिलेंगे? छः दूनी बारह सौ रुपये, ठीक है। जो x की वैल्यू आई उसको हमने यहाँ पे रख दिया, तो ए को प्राप्त होंगे अट्ठारह सौ रुपये और बी को प्राप्त होंगे बारह सौ रुपये। तो ऑप्शन सी सही होगा क्योंकि हमसे ए का भाग पूछा है, तो अट्ठारह सौ रुपये इज द करेक्ट आंसर. समझ रहे हैं आप? मजदूरी को बांटने वाले क्वेश्चन की भी हम प्रैक्टिस करेंगे। अगला क्वेश्चन लेते हैं, इसमें देखते हैं वेजेस को किस तरह से बांटना है, ठीक है। देखिए, ए अकेला किसी कार्य को छह दिन में समाप्त कर सकता है। ए अकेला किसी कार्य को छह दिन में समाप्त कर सकता है। बी अकेला इसे आठ दिन में समाप्त कर सकता है। बी कितने दिन में करता है? आठ दिन में समाप्त करता है। दोनों मिलकर एक लड़के की सहायता से इस कार्य को तीन दिन में समाप्त कर लेते हैं। यानी कि ये करते क्या है, एक लड़का और शामिल कर लेते हैं और उस लड़के की सहायता से ये इस पूरे काम को तीन दिन में खत्म कर देते हैं, ठीक है। यदि इसकी कुल मजदूरी चार हजार रुपये हो तो इसमें से लड़के का भाग कितना है ये आपको बताना है।
तो देखिए हम यहाँ से निकाल लेते हैं, यहाँ पर हमें टाइम दिया है, ठीक है। हम पहले सॉल्व करते हैं कि इनको काम कितना करना था, ठीक है। तो सिक्स और एट, यहाँ से आप इनका एलसीएम निकालिए, ये आएगा ट्वेंटी फोर और ये आ गया आपका टोटल वर्क। चौबीस काम उनको करने थे, ठीक है। तो ए ने कितना काम किया एक दिन में और बी ने कितना काम किया, यहां से उनकी एफिशिएंसी रेशियो से पता चल जाएगा। तो आठ तिया चौबीस और छह चौक चौबीस, यानी कहने का मतलब यह है ए एक दिन में चार काम करता है, बी एक दिन में तीन काम करता है, ठीक है। तो इन्होंने कितने दिन काम किया है? इन्होंने सिर्फ और सिर्फ तीन दिन काम किया है सभी ने। तो आप मुझे ये बताइए ए ने कितना काम किया? ए ने किया चार तिया बारह काम किया उसने, क्योंकि वो एक दिन में चार करता है, तीन दिन में बारह करेगा, तीन से मल्टीप्लाई कर दी। बी एक दिन में तीन करता है, तीन दिन में कितना करेगा? नौ काम करेगा, ठीक है। बारह और नौ कितना हुआ? यह हुआ आपका इक्कीस। टोटल चौबीस काम करने थे, इक्कीस काम इन दोनों ने कर दिया। बाकी का काम किसने किया? बाकी का काम इस लड़के ने किया, इस बच्चे ने किया, इस बॉय ने किया। कितने दिन में किया? तीन दिन में किया। तो चौबीस में से इक्कीस गए, तीन काम उसने किए हैं। कितने दिन में किए? तीन दिन में किए। तो आप मुझे ये बताइए उसकी एफिशिएंसी क्या आई? उसकी एफिशिएंसी आई वन, यानी वो एक दिन में जो भी एल फोर लड़का, वो लड़का एक दिन में एक काम करता है। तो इनकी एफिशिएंसी की रेशो यहां से निकल के आती है ए बी, ए और बी की और उस लड़के की। इसकी चार है, इसकी तीन है और इस लड़के की एक है। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? हमें एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग ही इनकी मजदूरी को बांटना है। तो आप बांट दो, चार और तीन सात और एक आठ, ठीक है। चार हजार को आप आठ से डिवाइड करेंगे, ये आया आपका पांच सौ रुपये, ठीक है। पांच चौक बीस, यानी इसको दो हजार रुपये मिलेंगे। पांच तिया पंद्रह, इसको पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे और पांच एकम पांच, इसको पांच सौ रुपये मिलेंगे। आप देख लीजिए इनका टोटल भी चार हजार आ रहा होगा, ठीक है। तो हमसे पूछा है उस लड़के का भाग कितना है, उसका भाग है पांच सौ रुपये, ठीक है। लड़के का भाग कितना है? पांच सौ रुपये, तो फाइव हंड्रेड करेक्ट आंसर होगा। ये आपको ध्यान रखना है कि आपको जो भी वेजेस है, आपको मजदूरी है या जो भी इनको रिवॉर्ड मिल रहा है, उनको एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग ही बांटना है। इसमें हमें देखिए लड़के की एफिशिएंसी पहले निकालनी पड़ी, फिर हमने बांटा, ठीक है। समझ गए आप? चलो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब हम एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। आपकी जो एमडीएच वाली ट्रिक थी ना, उससे करेंगे हम। नौ आदमी सात घंटे प्रतिदिन कार्य करके किसी कार्य को पंद्रह दिन में समाप्त कर लेते हैं।
नौ आदमी सात घंटे प्रतिदिन काम करके किसी काम को पंद्रह दिन में ख़त्म कर लेते हैं। तो आपको बताना है छः आदमी नौ घंटे प्रतिदिन कार्य करके इस कार्य को कितने दिन में ख़त्म करेंगे। तो देखो हमें डेज निकालने हैं, निकाल लो। देखो नौ से तो आपका नौ कैंसिल हो गया, ठीक है, पंद्रह और छः भी कैंसिल हो जाएंगे, तीन दूनी छः और तीन पंजे पंद्रह, सात पंजे पैंतीस बटे में दो, ये आ गया आपके दिन निकल के, ठीक है। तो पैंतीस बटे दो को हम लिख सकते हैं साढ़े सत्रह, तो ऑप्शन डी सही होगा। यानी कि इस काम को करने में उन्हें साढ़े सत्रह दिन लगेंगे। किस किस को? अगर छह आदमी नौ घंटे प्रतिदिन कार्य करते हैं, ठीक है। तो ये आपकी एमडीएच वाली ट्रिक मैंने बताई थी, एमडीएच अपॉन में डब्ल्यू आर, ठीक है। ये क्या चीज़ है? M for man, D for days, H for hour, W for work, R for जो भी उनकी रिवॉर्ड है या फिर जो भी उनकी सैलरी या वेजेस है, ठीक है। समझ में आया आपको? बिल्कुल सिंपल सी चीजें हैं। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नाइन्थ क्वेश्चन पे। नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, ए तथा बी के काम करने की दरों का अनुपात तीन रेशो चार है। ए और बी के जो काम करने की रेशो है वो क्या है? थ्री रेशो फोर है। इनके द्वारा कार्य समाप्त करने में लगे दिनों की संख्या का अनुपात बताना है। आपको टाइम बताना है, समाप्त करने में लगे दिनों की संख्या, दिन का मतलब क्या है? टाइम की बात कर रहे हैं, तो वो इसका रिवर्स होगा, क्या होगा? चार रेशो तीन होगा, तो ऑप्शन बी सही हो गया, ठीक है। तो बिल्कुल जो चीज मैंने आपको शुरू में बताई थी उसी चीज को मैंने यहाँ पे आपके लिए रिवाइज करा है, इसे मत भूलना, ठीक है। चलो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, हम लास्ट क्वेश्चन पे, टेंथ क्वेश्चन पे, ठीक है। तो वो टेंथ क्वेश्चन मैंने आपको कराया था कि मान लीजिए ए और बी काम कर रहे हैं, ठीक है, और कोई काम को छोड़कर चला जाता है, या मान लीजिए शुरू में ए ही काम को शुरू करता है, बाद में बी भी आ जाता है, ठीक है। तो कैसे इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे इसको पता करते हैं। क्या कह रहे हैं क्वेश्चन में, ए अकेला किसी कार्य को 25 दिन में समाप्त कर सकता है। ए अकेला किसी काम को 25 दिन में समाप्त करता है और बी किसी काम को 20 दिन में समाप्त कर सकता है। तो आपको बताना है ए ने कार्य आरंभ किया तथा 10 दिन बाद बी भी कार्यरत हो गया, यानी 10 दिन तो ए ने काम किया, उसके बाद बी भी उस काम में शामिल हो गया, तो कार्य समाप्त होने में कितने दिन लगेंगे? तो देखो बिल्कुल सिंपल सी है, हम पहले टोटल वर्क निकालते हैं, ठीक है। 25 और 20 का एलसीएम लेंगे, 100 आएगा, यानी टोटल काम कितना किया जाना है, 100 काम किया जाना है। अब ए और बी की रेशो बना लो एफिशिएंसी की, कि ए एक दिन में कितना करता है और बी एक दिन में कितना करता है। तो यह आई आपकी 4 और यह आई आपकी 5। 100 को 25 से डिवाइड किया 4, 100 को 20 से डिवाइड किया 5, यानी ए एक दिन में 4 काम करता है, बी एक दिन में 5 काम करता है, ठीक है। अब क्वेश्चन में जो दिया है वो उसके अकॉर्डिंगली अगर हम बात करते हैं तो ए ने शुरू में 10 दिन काम किया है, तो कितना काम उसने कर दिया, तो उसने दस चौक चालीस, चालीस काम उसने कर दिया। बचा कितना काम? बचा टोटल साठ काम। साठ काम को किसने किया? इन दोनों ने मिलके किया, क्योंकि बी भी कार्यरत हो गया है। ए तो कर रहा था, बी भी आ गया, तो पांच और चार नौ, एक दिन में नौ काम होता है और साठ काम करने हैं, तो सिक्सटी अपॉन में नाइन, इसको मैं लिख सकता हूँ बीस बटे में तीन। बीस बटे तीन को अगर मैं सॉल्व करता हूँ तो ये आएगा आपका छः सही दो बटे में तीन, यानी कि इस साठ काम को करने में छः सही दो बटे दिन लगेंगे और पहले ही दस दिन काम हो चुका है, तो दस प्लस छः सोलह सही दो बटे तीन दिन में ये पूरा काम कंप्लीट होगा। ठीक है, इसमें दोनों दिन जुड़ेंगे, ए ने जितने दिन काम किया और ए और बी दोनों ने मिलकर जितने दिन काम किया। ठीक है, तो, तो आंसर आता है आपका ऑप्शन डी सोलह सही दो बटे तीन दिन। तो गाइज ये थे आज के आपके टोटल टेन क्वेश्चन, और टेन के टेन क्वेश्चन आपके अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं। ठीक है, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे भी गए हैं, ये वही क्वेश्चन है, तो इनकी प्रैक्टिस आप जरूर करें। हाँ, थोड़े से आपके लिए क्वेश्चन ये डिफिकल्टी लेवल इसमें बड़ा है, लेकिन भाई देखो पेपर अगर डिफिकल्ट आ गया तो हमें उसके लिए भी आपको तैयार करना है। ठीक है, तो गाइज अभी तक आपके टोटल थर्टी क्वेश्चन हो गए इस टॉपिक से, उनकी प्रैक्टिस आप ज़रूर कर लें और कोई भी अगर डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। ठीक है, चलिए thank you so much guys.